आज हम रासायनिक अपघटन के बारे में पढ़ेंगे। रासायनिक अपघटन वो क्रिया है जिसमें एक पदार्थ दो या उससे अधिक पदार्थ में विच्छेद होता है, जो एक दूसरे से अलग और मूल पदार्थ से भी अलग हो सकते हैं। अब हम इस प्रयोग में इस्तेमाल होने वाले पदार्थ और उपकरण देखते हैं। हमें चाहिए परीक्षण नली, मैंगनीज डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन पेरोक्साइड, दियासलाई, अगरबत्ती, स्पैचुला और स्टैंड। सबसे पहले हम परीक्षण नली को स्टैंड पे लगाएंगे, ऐसे। रासायनिक अपघटन एक विच्छेद प्रतिक्रिया है। तुम्हें मालूम है ना कैसे हम चावल और भूसी को एक यंत्र में डालते हैं? जब हम इसे यंत्र में डालते हैं तो वह एक पदार्थ होता है, लेकिन जब वो बाहर निकलता है तब वह चावल और भूसी के रूप में दो पदार्थ बन जाते हैं। जब एक पदार्थ दो या अधिक पदार्थ में परिवर्तित हो जाते हैं, हम इस प्रतिक्रिया को रासायनिक अपघटन कहते हैं। परीक्षण नली को स्टैंड पर लगाने के बाद जब हम इसमें हाइड्रोजन पेरोक्साइड डालेंगे तब ऑक्सीजन और पानी को छूटते हुए हम देख सकते हैं। ऑक्सीजन की उपस्थिति जानने के लिए हम अगरबत्ती का इस्तेमाल करेंगे। हम इस अगरबत्ती को दियासलाई की मदद से जलाएंगे, ऐसे। अब हम परीक्षण नली के मुख पे यह अगरबत्ती रखेंगे। हम अभी कोई प्रतिक्रिया नहीं देख सकते क्योंकि प्रतिक्रिया काफी धीमी है और ऑक्सीजन भी कम छूट रहा है। प्रतिक्रिया को तेज करने के लिए हमें आवेजक की जरूरत है। हम मैंगनीज डाइऑक्साइड, जो कि एक आवेजक है, उसका इस्तेमाल करेंगे। मैं स्पैचुला का इस्तेमाल करके मैंगनीज डाइऑक्साइड को परीक्षण नली में डालता हूं। ध्यान से देखिए, अगरबत्ती को परीक्षण नली में डालने से क्या होता है। आप यह देखेंगे कि अगरबत्ती चमक दमक से जलने लगी। इससे हमें पता चलेगा कि जो गैस ऊपर आ रही है वह ऑक्सीजन है और जो द्रव्य नीचे रहा वो पानी है।
मैंगनीज डाइऑक्साइड ने एक आवेजक की तरह काम किया और रासायनिक प्रतिक्रिया में भाग नहीं लिया। हाइड्रोजन पेरोक्साइड ने ही सिर्फ इस प्रतिक्रिया में भाग लिया और उसका अपघटन ऑक्सीजन और पानी में हुआ। यह प्रतिक्रिया का सारांश अब मैं बोर्ड पे लिखूंगा।